प्लीज सब्सक्राइब आर यूटूब चैनल ऑनलाइन इस्टडी अड़ा अलसो प्रेस दा बेल आइकन जिससे नेच्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपके सबसे पहले में हलो दोस्तों मैं पुलदेप सिंग आप सभी का स्वागत करता हूँ अपनी यूटूब चैनल ऑनलाइन इस्टडी अड़ा पे आज क्या वीडियो मुख्यता में उन्हीं लोगों के लिए लाया हूँ जो आर आर भी इंटी पीसी का एक्जाम देने जा रहे हैं जिन्होंने इ सुरू से लेके अंत तक जो इसका सेलेक्शन प्रोसेज होता है क्या क्या स्टेजेज होते हैं उसमें क्या क्या इजाम होते हैं उन सभी पर चर्चा करेंगे तो इस वीडियो को पूरा देखें 100% आपके लिए यूसफुल होने वाली है और अगर आपके काम की लगे तो किया ओनलाइन होगा क्या होगा कितने कुश्चन आएंगे इसका हमागे डिसक्स करेंगे पर सबसे पहले जाननों कि पहले की स्टेज का जो पेपर प्री का सबहीं के लिए तेस्ट का इसना यहोग है जैसा यह सान पकार आएगाल आदिक अदिक होता गया है मोल बेतन का उसी हिसाब से पेपर का डिफिकल्टी लेवल भी सेट किया जाएगा मेंस वाले में यह जो सिकेंड स्टेज आफ सीबीटी है तीसरा है कंप्यूटर बेस्ट एक्टीट्यूट टेस्ट यह केवाद दो होस्ट ट्रैफिक असिस्टेंट और स्टेशन वेरिफिकेशन होनी चाहिए तो उन सभी डॉकुमेंट का वेरिफिकेशन होगा मेडिकल एक्जामिनेशन भी अलग-अलग पॉस्ट के लिए अलग-अलग मेडिकल क्राइटेरिया थी विजिबेल्टी के लिए और सभी चीजों के लिए तो वह भी बाद में होगा जब एक्जामिनेशन की वह जून से सितंबर तो इसका मतलब जून से सितंबर के बीच में कभी भी इसका पड़ सकता है तो अभी से तयार रही है जादो दिन बचा नहीं है देखते हैं क्या-क्या आएगा इसमें इसमें 100 क्वेपर होगा 90 मिनट टाइम होगा आपके पाप जिस इसमें से जीए के 40 क्वेश्चन होंगे और मैथमेटिक्स के तीस तता जेनरल इंटेलिजेंस मतलब रिजनिंग के 30 क्वेश्चन होगे जो 2016 में फस्टेस का पेपर हुआ था उसका पीडियेफ हमारी वेबसाइट पर अबलेबल है तो आप वहां से जाके फस्ट पेपर जो परियाबरड के इन सब के स्ट जधा थे और एक नलॉजी के भी कुर्शिटिन थे साइंस आ टेखनोलोजी के मैथमेटिक्स में जो लोग अपवहें हैं कि इसमें एडवांस महिं आती है तो एक दो दो क्वेश्चन हर चेप्टर से आएं दो कोश्चन टिक्नमेंट्री के भ मार्किंग होगी आपकी एक number का question होगा और इसमें जो उपर table में मैंने दिखाए कि section wise distribution दिया गया है कि तो कोई जरूरी नहीं है अगर उसमें कोई variation होता है तो आप उसके लिए पहले से त्यार होई है यह और अगला दिया गया है कि पहला stage qualify करने के लिए हर category को कितने marks से ही होंगे, देखिए इसमें qualify करने के लिए gender को 40% mark पाना होगा, और OVC को 30%, SC को 30% और ST को 25% mark पाना होगा, जो second stage का exam होगा, मतलब mains वाला exam होगा, और ये सभी के लिए अलग-अलग होगा, हार post के लिए, तो उसमें देख लिए कूपल 120 question होगे, 90 minute होगे, GA के 50 question होगे, 35, math और reasoning के 35, सभी question के एक-एक marks होगे, इसमें भी 1 by 3 की मार्किंग होगी, देखिए इसमें अलग-अलग label वालो के लिए, अलग-अलग grade of difficulty होगी, second stage वाले जो paper होगा उसमें, तो देख लेते हैं कि किस stage वालो का same paper आएगा, देखि अलगी का, जो second stage का paper होगा, common होगा, level 3 में, cable 8 post है, इसका paper separate इनका भी होगा, level 4 में, traffic assistant का paper है, इसमें separate होगा, level 5 में देखिए इकनी सारी vacancies हैं, और इनका एक common paper होगा, level 5 वालो के लिए, goods cards होगा, senior commercial come ticket clerk वाला, senior clerk come typist, junior accountant, assistant come typist, इन लोगों के लिए, एक ही level का paper होगा, और ये देखिए, label 6 में, दो vacancy है, commercial apprentice और station master, इनका एक common paper होगा, अगला जो CB80 का test है, common based aptitude test, जो मैंने बताया था, किवल दो vacancy के लिए है, दो post के लिए है, उसमें, ये second stage वाला जो paper हो जाएगा, CBT2, उसके बाद होगा, ये हिंदी और इंगले दो ही language में होगा, और इसम stable आप qualify कर ले जाओगे, तो सीधा आपका document verification के लिए call आजाएगे, लेकि 70% जो है second paper वाला, और 30% mark वा bet is होगा, जो ही CB80 test होगा, उसका, फिर उसके बाद उसी हिसाब से merit बनेगी, और psycho test इसमें, जो होगा, CB80 test होगा, उसमें क्या क्या चीजे होगी, तो memory test होगा, direction test होगा perception test होगा, concentration test होगा, और फिर उसके बाद आपका एक perceptual speed test होगा, देखिए अगला जो है typing skill test, लोग हर stage qualify कर जाते हैं, लेकिन इसके लिए अगर आप सुरुआज से तयार ही नहीं करेंगे, तो उस time पे आपको problem होगी, मतलब आप 2 stage clear करने के बाद भी तीसरे stage में फज्जा हो सेनियर टाइम केपर, जूनियर कलर कम टाइपर, एकाउंट्स कलर कम टाइपर एंड जूनियर टाइम केपर, इनके लिए जो typing skill test होगा, वो qualifying nature का होगा, यह जो typing का नंबर होगा, इनके merit बनने मले में add नहीं होगा, दूसरी चीज, कि जितने जितनी vacancy है, उसके 8 गुने लो word per minute की Hindi typing चाहिए होगी, on personal computer only, और बहुत important चीज यह है कि without editing tools and spelling check facility, और Hindi typing के लिए जो font होगे, वो कुरती देओ और mangal font होगे, इसके बाद जो fourth level होगा, document verification का होगा, उसके बाद medical test होगा, फिर आपका selection हो जाएगा, final